Hey guys, welcome back my YouTube channel. दोस्तों, बिलासपुर से जीडीसी का नोटिफिकेशन आया है ALP के रिगार्डिंग, और उसमें बहुत ज़्यादा वैकेंसी दिया गया है। और मैं आपको बार-बार बोल रहा हूँ कि आप एक बार रेलवे में एंटर कर जाइए, किसी भी डिपार्टमेंट में, किसी भी पोस्ट पे। रेलवे आपको बार-बार ऐसा मौका देती है कि आपको प्रमोट करे, आपका पद ऊपर करे, आपका लेवल बढ़ाए। रेलवे हमेशा से मतलब ओपन कैटेगरी से ज़्यादा वो डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम कराने पे भरोसा रखती है। और जो सीनियर कैटेगरी के आदमी रहते हैं ना, उनको ओपन कैटेगरी से लाने के बजाय रेलवे का ये कोशिश रहता है कि डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम से ज़्यादा से ज़्यादा आदमी को प्रमोट करके ऊपर का पोस्ट भरा जाए, जिससे कि ऊपर में जो आदमी आए, जो भी लेवल तीन चार पाँच छः सात आठ जो लेवल बढ़ते जाता है, वो जानकार आदमी आए। क्योंकि जो एक बार पहले से रेलवे में काम कर चुके हैं वो ओपन कैटेगरी से ज़्यादा जानकार होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसीलिए रेलवे में लगातार वैकेंसी पे वैकेंसी आती है, कभी एलडीसी की, कभी जीडीसी की, कभी जनरल डिपार्टमेंट कोटा की, कभी डायरेक्ट कोटा की, मतलब कौन सा कोटा होता है अभी तक तो हमें भी नहीं पता हुआ है क्लियर पूरा, लेकिन डिपार्टमेंटल एग्जाम होते रहती है, बराबर होती है। ये मैं पिछले एक साल से देख रहा हूँ। अभी हाल फिलहाल में कल के डेट में नोटिफिकेशन आया है बिलासपुर का। आप देखिए कि ओपन कैटेगरी से कितनी वैकेंसी थी और जो अभी जीडीसी से आई है उसमें कितनी वैकेंसी है। तो पहले हम देख लेते हैं ओपन कैटेगरी से जो अभी 2024 में नोटिफिकेशन आया था उसमें बिलासपुर से कुल कितना वैकेंसी था। अगर आप यहाँ देखेंगे, ये रहा आपका बिलासपुर आरआरबी बिलासपुर, बिलासपुर सीआर और बिलासपुर एसईसीआर दोनों। अगर मैं दोनों बिलासपुर की बात करता हूँ, ग्यारह सौ बिरानवे यहाँ है, एक सौ चौबीस यहाँ है। अगर आप दोनों को ऐड करेंगे छः नौ दो ग्यारह के एक हाथ में एक, एक एक दो एक तीन एक, तेरह सौ सोलह पोस्ट होता है टोटल से कि ओपन कैटेगरी से 2024 में ALP का वैकेंसी बिलासपुर से तेरह सौ सोलह आया था। अब मैं बात करता हूं कि अगर जीडीसी का वैकेंसी आया है तो उसमें कितना आया है। पहले तो आप यहाँ ऊपर में देखेंगे लिखा क्या गया है कि यहाँ पे loco pilot in pay matrix level two पचास परसेंट कोटा है, डिपार्टमेंटल कोटा। अगर आप बताइए मुझे, अगर तेरह सौ सोलह पोस्ट थी ओपन कैटेगरी में, अगर मैं इसका इसको मान लेता हूँ हंड्रेड परसेंट, अगर इसको मैं मान लेता हूँ हंड्रेड परसेंट, अगर मैं इसका फिफ्टी परसेंट निकालता हूँ तो कितना आता है, छः पाँच आठ, छः सौ अंठावन पोस्ट आता है। छः सौ अंठावन पोस्ट पे वैकेंसी आनी चाहिए थी डिपार्टमेंटल कोटा से, अगर फिफ्टी परसेंट कोटा पे अगर वैकेंसी आती है। अगर रेलवे बोर्ड ये बोल रही है, लेकिन यहाँ पहले आप समझेंगे, यहाँ छः सौ अंठावन पोस्ट आ रहा है फिफ्टी परसेंट पे, लेकिन यहाँ वैकेंसी टोटल कितनी आ रही है आप देखिए, यहाँ आठ सौ सैंतीस पोस्ट, आठ सौ सैंतीस पोस्ट पर वैकेंसी आई है। लेकिन यहाँ लिखा क्या गया है, पचास परसेंट डिपार्टमेंटल कोटा। ये बस लिखा जाता है, लेकिन हमेशा से रेलवे, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि हमेशा से रेलवे का ये एम रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रमोट किया जाए, जो पहले से रेलवे में कार्यरत हैं उनका प्रमोशन किया जाए और नीचे के पोस्टों पर ओपन कैटेगरी से आदमी को भरा जाए, क्योंकि नीचे के पोस्ट पे किसी का प्रमोशन नहीं कर सकते हैं, तो ओपन कैटेगरी से आदमी को लाया जाए और जो नीचे के पोस्ट पे आते हैं उनको फिर फिर प्रमोट कर करके ऊपर भेजा जाए। अगर मैं मान लेता हूँ कि ये आठ सौ सैंतीस पोस्ट पचास परसेंट है, एक एग्जांपल के लिए, अगर ये पचास परसेंट है तो पचास परसेंट वैकेंसी और आनी चाहिए थी। अगर मैं आठ सौ सैंतीस का दो गुना कर दूँ तो कितना आता है, चार सात सोलह, इतना आता है सोलह सौ चौहत्तर पोस्ट। क्या इतना पोस्ट आया है ओपन कैटेगरी में? ओपन कैटेगरी में आपका तेरह सौ सोलह पोस्ट आया है। तो लगभग ये तीन साढ़े तीन सौ पोस्ट कहाँ गई? तो इस मैं आपको ये इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये बस बताया जाता है कि ये पचास परसेंट कोटा है, अस्सी परसेंट कोटा है, पच्चीस परसेंट कोटा है। कोटा से कोई मतलब नहीं रहता है, बस रेलवे का ये मतलब रहता है कि डिपार्टमेंटल कोटा से ज़्यादा से ज़्यादा आदमी का फॉर्म फिलअप किया जाए और उनको प्रमोट किया जाए। तो चलिए आइए देखते हैं कि आखिर वैकेंसी कितनी आई है, कितनी पोस्टों पर आई है, क्या क्या एलिजिबिलिटी है। आइए उस पर विस्तृत चर्चा करते हैं हम लोग। अब हम लोग आ गए हैं यहाँ नोटिफिकेशन पे। इधर आप देखेंगे नोटिफिकेशन जो है दक्षिण पूर्व मध्य railway, south east central railway Bilaspur से आया है। और ये देखेंगे डेट बीस मई का है, आज इक्कीस मई हो रहा है, कल के डेट में ये नोटिस आया है, ज़्यादा पुराना नोटिस नहीं है। इधर आप देखेंगे तो मैंने आपको सारा चीज़ बता ही दिया था इससे पहले वाले वीडियो में, मतलब इससे पहले वाले पार्ट में, कि आठ सौ सैंतीस पोस्ट वैकेंसी है और ये लेवल टू का वैकेंसी है, पचास परसेंट डिपार्टमेंटल कोटा है। अगर ये लेवल टू का पोस्ट है तो इसमें सबसे ज़्यादा अगर प्रॉफिट होगा किसी को तो वो ग्रुप डी वाले स्टाफ को होगा। और जो खास करके दो हज़ार उन्नीस वाले वैकेंसी में ज्वाइन किए हैं, दो हज़ार तेईस में या चौबीस में जो ज्वाइन किया है, सबसे ज़्यादा उनको प्रॉफिट होगा। इसका रीज़न मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बता चुका हूँ। तो यहाँ आप देखेंगे यूआर में सबसे ज़्यादा पोस्ट है छः सौ उनचास जो रहता ही है, एससी में एक सौ पच्चीस, एसटी में तिरसठ और टोटल से आठ सौ सैंतीस पोस्ट है। इसमें जो आपका मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन होना चाहिए, आँख का इसमें बहुत तगड़ा चेक होता है ALP के लिए। और यहाँ देखेंगे कि कौन एलिजिबल है अगर फॉर्म भरने के लिए, तो ये सबसे अच्छी बात देखिए यहाँ पे, candidate should be candidate should be regular employee of Bilaspur division as on एक एक दो हज़ार चौबीस। कहने का मतलब जो जो एम्प्लॉय एक एक दो हज़ार चौबीस तक रेगुलर एम्प्लॉय बन गए हैं बिलासपुर डिवीज़न का, वो ये फॉर्म को डाल सकते हैं। अगर आपने दो हज़ार चौबीस में ज्वाइन किया है अगर बिलासपुर डिवीज़न में ग्रुप डी को, तो आप ये फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते हैं। इसमें सीधा लिखा गया है। और इधर आप देखेंगे तो इधर सारा डिटेल दिया गया है, ये आप डिटेल पढ़ सकते हैं।
और फिर जब ये नीचे आएंगे लेवल टू का ये जॉब है, इधर ये भी दिया गया है। अगर ये वैकेंसी आपकी कंप्लीट हो जाती है जल्द से जल्द तो इसमें आगामी आने वाला जो भी ग्रुप डी है, अक्टूबर या नवंबर में वैकेंसी आने वाली है ग्रुप डी के, तो उसमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होगा, ज़्यादा वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है अगर ये वैकेंसी जल्द से जल्द फॉर्म फिलअप हो जाता है तो। और यहाँ देखेंगे आप एग्ज़ाम का जो बेस रखा गया, stage of exam, single stage computer test, सिर्फ एक एग्ज़ाम होगा। जैसा कि आपको पता है ओपन कैटेगरी में दो एग्ज़ाम होता है, लेकिन यहाँ दो एग्ज़ाम नहीं होगा, एक ही एग्ज़ाम होगा। और एज लिमिट आप देखेंगे यहाँ यूआर वाले का बयालीस साल है और एससी एसटी का सैंतालीस साल है। ओबीसी के लिए तो कोई वैकेंसी इसमें आई नहीं है। यहाँ एज ग्रुप बना दिया गया है। लोअर एज बर्थ जो है आपका एक एक दो हज़ार छः होना चाहिए और अपर का तो नहीं बताया गया है। अठारह से बयालीस साल आपका एज होना चाहिए। हाँ, अपर का यहाँ है दो एक उन्नीस सौ बिरासी से पहले का आपका डीओबी नहीं होना चाहिए। दो एक उन्नीस सौ बिरासी से आप एलिजिबल हैं। और अगर आप एस सी एस टी से हैं तो दो एक उन्नीस सौ सतहत्तर से अगर आपका डीओबी है तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यहाँ सारा डिटेल दिया गया है कि कितने देर का एग्जाम होना है। टोटल दो घंटा तीस मिनट का एग्जाम होना है। टोटल क्वेश्चन एक सौ पचहत्तर मार्क्स का रहेगा। पार्ट ए होगा और शायद पार्ट टू भी होगा। आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो लाना है, यू आर चालीस परसेंट, एस सी तीस परसेंट और एस टी पच्चीस परसेंट मार्क्स आपको कम से कम लाना ही होगा। और जो इसमें है आपका निगेटिव मार्किंग भी है, वन बाय थर्ड का निगेटिव मार्किंग है। अगर आप किसी क्वेश्चन का गलत आंसर देते हैं तो, तो वन बाय थर्ड निगेटिव भी किया जाएगा। और normalisation of marks will be done of four, यहाँ देखेंगे इसमें नॉर्मल नॉर्मलाइजेशन भी किया जाएगा। अगर मल्टीपल शिफ्ट में एग्जाम के कराया जाता है तो नॉर्मलाइजेशन भी किया जाएगा, जैसा कि ओपन कैटेगरी में भी किया जाता है। ये आपका सारा सिलेबस दिया गया है टॉपिक बाय टॉपिक, किस टॉपिक से क्या पूछा जाएगा, part A part B. Part B में भी आप यहाँ देखेंगे कि आपका पार्ट बी में यहाँ पे है पार्ट बी साठ मिनट्स एंड पचहत्तर क्वेश्चन रहेगा। Part B is only qualifying test, ये क्वालिफाइंग के लिए सिर्फ रहेगा। क्वालिफाइंग परसेंटेज जो है वो पैंतीस परसेंट है कैटेगरी या कम्युनिटी के लिए, और यूआर के लिए शायद चालीस परसेंट होगा, वो नहीं लिखा है। पैंतीस परसेंट ये है फॉर ऑल कैंडिडेट के लिए। और इधर सारा आपका क्वालिफाइंग जो है क्या सब पूछा जाएगा सबका कि इधर सिलेबस दिया गया है। अगर आप रेलवे ज्वाइन कर सकते हैं तो किसी भी पोस्ट पे कर लें, क्योंकि आपको आगे बढ़ने का बहुत ज़्यादा मौका मिलेगा रेलवे में। और इधर नॉर्मलाइजेशन का जो है सारा चीज़ बताया गया कि कैसे नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, सारा डिटेल इधर दिया गया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।